Hello everyone, welcome back to my channel. Indian partnership act का पार्ट थर्ड आज मैं पढ़ाने जा रही हूँ। इसमें हम लोग Partnership Firm पढ़ेंगे, उसके एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस देखेंगे, रजिस्टर कैसे करना है, रजिस्टर करने का इंपॉर्टेंस क्या है और प्रोसीजर क्या है, ये सारे टॉपिक्स पढ़ेंगे। बट इससे पहले अगर आपने पार्ट वन और पार्ट टू नहीं देखा है प्लीज़ वो देख लेना ताकि ये समझना थोड़ा ईजी हो जाए। तो मैं उनको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक कर दूँगी, make sure you check them out. And video start करने से पहले यार अगर अभी तक चैनल Subscribe नहीं करा है प्लीज़ Subscribe कर देना। वीडियो अच्छी लगे तो Like कर देना, it helps a lot with the YouTube algorithm. बहुत मेहनत लगती है यार ये वीडियोस बनाने में, तो Comment करके बताते रहा करो कैसी लग रही है। I really appreciate all your comments, I love all the comments that you make. Positive negative कैसा भी फीडबैक हो please make sure you give that to me. चलो let's start the video without wasting any more time. सबसे पहले समझते हैं Partnership Firm होता क्या है। A partnership firm is where two or more persons come together to form a business. दो या उससे ज़्यादा लोग जब एक साथ कोई बिजनेस रन करते हैं उसको हम कहते हैं Partnership Firm. फॉर एग्जाम्पल मैं हूँ और आप हैं, हम दोनों आपस में डिसाइड करते हैं कि हम लोग कोई बिजनेस रन करेंगे और जो भी प्रॉफिट होगा उसको हम लोग फिफ्टी फिफ्टी डिवाइड कर लेंगे। तो ये जो बिजनेस हम दोनों साथ में रन करेंगे इसको हम कहेंगे Partnership Firm. और ये जो Partnership Firm है ना, ये किसी भी ट्रेड, ऑक्यूपेशन या प्रोफेशन की आप बना सकते हो। आप लॉ फर्म बना सकते हो, आप मीडिया फर्म बना सकते हो, आप कैसी भी पार्टनरशिप साथ में कर सकते हो। अब ये पार्टनरशिप जो है ऐसे नहीं बन जाती है कि बस आपने एक दूसरे से बात कर ली कि हाँ हम पार्टनरशिप में हैं और हो गया। नहीं, partnership firm is constituted under a contract between the partners. तो हर चीज़ जो है वो प्रॉपर रिटर्न फॉर्मेट में एक कॉन्ट्रैक्ट बनता है, तब ये फर्म बनती है। ये जो कॉन्ट्रैक्ट हम बनाते हैं पार्टनर्स के बीच में, इसको हम कहते हैं पार्टनरशिप डीड। पार्टनरशिप डीड कुछ नहीं है, जब मैं हूँ और आप हैं, हम दोनों ने डिसाइड करा कि हम लोग एक Partnership Firm रन करेंगे, तो हम लोग क्या करेंगे, एक लंबा चौड़ा कॉन्ट्रैक्ट बनाएँगे जिसमें रिटर्न में सब कुछ होगा। वो कॉन्ट्रैक्ट पहले से ही हर चीज़ बताएगा कि ये दोनों पार्टनर्स हैं, ये दोनों इतना प्रॉफिट Share करेंगे फिफ्टी फिफ्टी या फिर जितना भी परसेंट आप डिसाइड करो, इतना लॉस Share करेंगे, किसकी क्या क्या राइट्स होंगी, किसकी क्या क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होंगी, किसकी क्या क्या ड्यूटीज़ होंगी, पार्टनर्स में कैसा रिलेशनशिप होगा, पार्टनर्स और Partnership Firm में कैसा रिलेशनशिप होगा, हर एक चीज़ पार्टनरशिप डीड में पहले से डिसाइड कर लेते हैं ताकि बाद में फ्यूचर में कोई भी लड़ाई झगड़ा या डिस्प्यूट ना हो। पार्टनरशिप डीड को मैंने डिटेल में कवर करा है अपने पिछले वीडियोस में, इसीलिए मैंने पहले भी बोला था पार्ट वन और पार्ट टू देख लेना, तो नहीं देखा है तो लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, प्लीज़ वो वीडियोस भी देख लेना ताकि अच्छे से क्लियर हो जाए। अब हम लोग देखते हैं एडवांटेजेस क्या है Partnership Firm के। तो सबसे पहला एडवांटेज है ईजी टू इनकॉर्पोरेट, मतलब ये जो है सेटअप करना बहुत ज़्यादा आसान होता है। Incorporation of a partnership firm is easy as compare to the other forms of business organisation. तो दूसरे टाइप के बिजनेस सेटअप करने से ज़्यादा आसान होता है एक Partnership Firm को सेटअप करना।
हम लोग ने समझा ही था partnership firm can be incorporated by drafting the partnership deed and entering into the partnership agreement. तो हम लोग जो है वो एक कॉन्ट्रैक्ट बनाते हैं जिसको हम लोग पार्टनरशिप डीड कहते हैं। तो प्रॉपरली ये रिटर्न फॉर्मेट में एक पार्टनरशिप डीड बनती है और उसके बाद हम लोग अग्रीमेंट में आ जाते हैं, दोनों पार्टनर्स इस डीड को साइन वगैरह करते हैं और तब जाके Partnership Firm बनती है। Apart from the partnership deed no other documents are required. तो Partnership Firm बनाना आप देखिए कितना ईजी है, आपको बस एक पार्टनरशिप डीड बनानी होती है, एक कॉन्ट्रैक्ट बनाना होता है, उसके अलावा कोई भी डॉक्यूमेंट नहीं चाहिए होता है। It need not even be registered with the register registrar of firms. तो देखिए रजिस्टर करना ज़रूरी नहीं होता, लेकिन कर देना चाहिए क्योंकि ऑफिशियल रिकॉर्ड्स में जो चीज़ रहती है वो ज़्यादा सेफ रहती है। और अगर ऑफिशियली रजिस्टर्ड है तो कुछ भी बाद में दिक्कत होती है तो आप जाके हेल्प मांग सकते हो ऑफिशियली गवर्नमेंट से या कोर्ट से। रजिस्टर नहीं करा होगा तो फिर आप कोई हेल्प भी नहीं मांग सकते। सेकेंड एडवांटेज है less compliances. Partnership firm has to adhere to very few compliances as compare to company और एलएलपी। देखिए अगर इजी लैंग्वेज में समझाऊँ तो इसमें ज़्यादा झंझट नहीं होता, ज़्यादा कॉम्प्लायंसेस नहीं लगते हैं। ये कंपनी सेटअप करने में या एलएलपी में क्या होता है, बहुत ज़्यादा कॉम्प्लायंसेस, बहुत ज़्यादा झंझट होता है, बहुत ज़्यादा प्रोसीजर होते हैं। Partnership Firm में हमने पहले ही पढ़ा पार्टनरशिप डीड होती है और ज़्यादा कुछ नाटक नहीं होता उसमें। Partners do not need a digital signature certificate. एक डीएससी की ज़रूरत भी नहीं होती, DSC is a digital signature certificate. इनको डायरेक्टर आइडेंटिफिकेशन नंबर भी नहीं चाहिए होता जो कंपनी डायरेक्टर्स को चाहिए होता है या फिर एलएलपी के डेजिग्नेटेड पार्टनर्स को चाहिए होता है। तो जो जो डॉक्यूमेंट्स एक कंपनी बनाने के लिए चाहिए या एलएलपी बनाने के लिए चाहिए वो हम लोग को Partnership Firm बनाने के लिए नहीं चाहिए होते। तो हमने पहले ही पढ़ा था पार्टनरशिप डीड से ही बन जाता है ये। तो इसमें सेकेंड एडवांटेज यही है कि कॉम्प्लायंसेस बहुत कम होते हैं। इनफैक्ट पार्टनर्स को अगर बीच में कुछ भी चेंजेस लाने हो वो उसको बहुत ईजिली इंट्रोड्यूस कर सकते हैं। देखिए ये कंपनी में क्या होता है, अगर आप कोई कंपनी रन कर रहे हो और आपको अचानक से कोई चीज़ चेंज करनी है तो आपको बहुत ज़्यादा प्रोसेस फॉलो करने होंगे वो चीज़, वो चेंजेस इंट्रोड्यूस करने के लिए आपको बहुत ज़्यादा रिटर्न नोटिस देने होंगे, बहुत सारे लीगल प्रोसीजर्स होते हैं, हर चीज़ फॉलो करनी पड़ती है कोई भी पर्टिकुलर चेंज लाने के लिए। But partners can introduce any change in the business easily. Partnership Firm में कोई भी चेंज आप ईजिली इंट्रोड्यूस कर सकते हो। फोर्थ पॉइंट है it is cost effective and the registration process is cheaper compare to a company और एलएलपी। ऑब्वियसली कंपनी वगैरह में क्या हो रहा है, बहुत ज़्यादा प्रोसेसेस फॉलो करने पड़ रहे हैं, बहुत ज़्यादा डॉक्यूमेंट्स चाहिए, इसीलिए वो महँगा होता है। Partnership Firm को, Partnership Firm को रजिस्टर करना कॉस्ट इफेक्टिव है और ईजी है। Dissolution of the partnership firm is easy and does not involve many legal formalities. तो बनाना जितना आसान है, Partnership Firm डिसॉल्व करना भी इजी होता है। आपको बहुत ज़्यादा लीगल फॉर्मेलिटीज़ फॉलो नहीं करनी पड़ती, बहुत ज़्यादा पेपर वर्क नहीं होता है, ईजिली आप इसको डिसॉल्व भी कर सकते हो।
Dissolution of partnership firm वाला टॉपिक मैंने इस video में कवर नहीं करा है, ज़्यादा लंबा हो जाता video, तो पार्ट 4 बनाऊंगी Indian Partnership Act का, उसमें वो वाला टॉपिक कवर कर दूंगी, जल्दी ही पोस्ट करूंगी, डोंट वरी। नेक्स्ट एडवांटेज है क्विक डिसीजन। देखिए Partnership Firm में आप डिसीजन जल्दी ले सकते हो और उसको ईजिली इंप्लीमेंट कर सकते हो। मैंने पहले भी पढ़ाया, पार्टनर्स जो हैं वो ईजिली कोई भी चेंज ला सकते हैं Partnership Firm में। तो जो भी डिसीजन होगा, decision making process in a partnership firm is quick, आप जल्दी डिसीजन ले सकते हो। All the decisions are taken by the partners together, सारे पार्टनर्स जो हैं साथ में डिसीजन लेते हैं and they can be implemented immediately. तो जो भी आप डिसीजन ले रहे हो वो आप तुरंत इम्प्लीमेंट कर सकते हो, आपको बहुत ज़्यादा, अ, लीगल कॉम्प्लायंसेस फॉलो नहीं करने पड़ते, बहुत ज़्यादा प्रोसेस और प्रोसीजर फॉलो नहीं करना पड़ता। डिसीजन जल्दी होते हैं, लिए जाते हैं और जल्दी इम्प्लीमेंट भी हो जाते हैं। नेक्स्ट एडवांटेज है आपका sharing of profit and losses. तो पार्टनर्स जो हैं वो प्रॉफिट और लॉसेस को इक्वली Share करते हैं, यूजुअली तो इक्वली Share करते हैं, but they even have the liberty of deciding the profit and loss ratio in the partnership firm. लेकिन वो डिसाइड भी कर सकते हैं कि कौन कितना प्रॉफिट और लॉस Share करेगा। तो ये पूरा पूरा पार्टनरशिप डीड जब बनती है ना, उसी टाइम डिसाइड किया जाता है कि कितना प्रॉफिट Share होगा, कितना लॉस Share होगा। तो हो सकता है इक्वली Share करने को रेडी हो, या फिर हो सकता है आपसी सहमति से वो डिसाइड करें कि कोई 30% Share कर रहा है, कोई 70% कर रहा है। तो it depends upon the partners और जो भी पार्टनरशिप डीड में डिसाइड हुआ है। ये तो हमने एडवांटेजेस देखे Partnership Firm के, अब डिसएडवांटेजेस देखते हैं। पहला और सबसे बड़ा डिसएडवांटेज है unlimited liability. Biggest disadvantage of the partnership firm is having unlimited liability of the partners. जो पार्टनर्स होते हैं उनकी अनलिमिटेड लायबिलिटी होती है। मतलब ऐसा नहीं होता कि आप जब पार्टनरशिप डीड बना रहे हो तो आप डिसाइड कर लोगे कि 2 लाख तक का लॉस तो मैं झेलूंगा, उसके बाद मैं बैकआउट कर दूंगा, ऐसा नहीं होता। आपके ऊपर अनलिमिटेड लायबिलिटी होती है, कितना भी लॉस आ जाए आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है उसको बेयर करना। The partners have to bear the loss of the firm out of their personal estate. तो आपको अपने पर्सनल बिलोंगिंग्स, पर्सनल प्रॉपर्टी से भी फर्म का लॉस बेयर करना पड़ता है। तो ऐसा नहीं है कि एक फिक्स्ड अमाउंट के बाद आप बैकआउट कर जाओ, जितना भी लॉस है, चाहे आपको अपना घर, गाड़ी, ज़मीन बेचना पड़े, आपको वो लॉस फुलफिल करना पड़ेगा। If the firm's assets are insufficient to pay the debt, then the partners will have to pay off the debt from their personal property to the creditors. तो अगर फर्म के एसेट्स जो हैं वो डेट पूरा फुलफिल नहीं कर पा रहे हैं, जितना भी आपका लॉस हुआ है वो फुलफिल नहीं हो पा रहा है, तो आपको अपनी पर्सनल प्रॉपर्टी बेचकर क्रेडिटर्स के लॉस को फुलफिल करना पड़ेगा। नेक्स्ट डिसएडवांटेज है नो परपेचुअल सक्सेशन। ये तो नाम से ही समझ में आ रहा है, कोई भी सक्सेसर नहीं होता। मतलब ये है कि अगर मैं और आप पार्टनरशिप में हैं और मेरी डेथ हो जाती है तो ऐसा नहीं है कि मेरा बच्चा या मेरा हस्बैंड या मेरा भाई या कोई भी वो मेरी जगह ले लेगा, नहीं। अब partnership firm will come to an end upon the death of a partner. अगर एक पार्टनर मर गया तो Partnership Firm भी वहीं ख़त्म हो जाती है। और insolvency of all the partners except one, या फिर 4 पार्टनर्स थे, 3 ख़त्म हो गए, एक बच रहा है, तो भी ऐसा नहीं है कि Partnership Firm जो है वो किसी और उस उन लोगों के सक्सेसर आ जाएंगे या कोई और आ जाएगा, नहीं।
Partnership firm जो है वो वहीं पे ख़त्म हो जाएगी, किसी का कोई भी सक्सेसर नहीं होता। It may also be dissolved if a partner gives notice of dissolution of the firm to the other partners. अगर दो पार्टनर हैं, एक ने आके बोला कि भैया देखो मुझे अब पार्टनरशिप नहीं करनी है और ये मेरा डिसोल्यूशन का नोटिस है, तो भी Partnership Firm जो है वो वहीं पे ख़त्म हो जाती है। तो ये काफ़ी बड़ा डिसएडवांटेज है कि partnership firm can come to an end at any time, किसी भी टाइम Partnership Firm जो है वो ख़त्म हो सकती है। नेक्स्ट डिसएडवांटेज आपका डिफ़िकल्ट टू रेज फंड्स। देखिए एक Partnership Firm के लिए जो है वो फंड्स रेज करना, कैपिटल ग्रो करना, अपने बिजनेस को ग्रो करना एक कंपनी या एलएलपी के कंपैरिजन में मुश्किल होता है। It is difficult to raise funds for a partnership firm. और डिफ़िकल्ट क्यों है फंड्स रेज करना? क्योंकि कोई भी स्ट्रिक्ट लीगल कंप्लायंसेज नहीं होते तो लोगों पे इन पे भरोसा भी कम होता है। As there are no strict legal compliances, people have less faith in the firm. जिस चीज़ में ज़्यादा लीगल कॉम्प्लायंसेज नहीं है उसमें आपको भरोसा करना मुश्किल तो होगा ही, तो वही बात आ जाती है। Accounts of the firm need not be published, thus it is difficult to borrow funds from third parties. देखिए ये जो Partnership Firm होती हैं ये अपने अकाउंट बुक्स को कभी पब्लिश नहीं करती, ये नहीं दिखाती कि ये कितना प्रॉफिट में चल रही हैं, कितना लॉस में चल रही हैं। तो जब आप दिखाओगे ही नहीं तो जो क्रेडिटर होगा उसको पता कैसे चलेगा कि आप प्रॉफिट में चल रहे हो या लॉस में। इसीलिए वो जो है हेजिटेट करते हैं, वो सोचते हैं कि यार ऐसा ना हो कि मैं इनमें पैसा लगाऊं और पैसा डूब जाएगा, ये लॉस में चल रहे होंगे। तो it is difficult to borrow funds from third parties. Difficult इसलिए है क्योंकि ये अपना अकाउंट शो ही नहीं कर रहे हैं, तो जब थर्ड पार्टीज़ को पता ही नहीं है कि ये प्रॉफिट में है या लॉस में है तो वो फंड्स देने से भी हिचकिचाती हैं, डरती हैं कहीं उनका लॉस ना हो जाए। तो ये आपके एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस से आप देखते हैं registration of partnership. Partnership registration का मतलब होता है कि हमने जो फर्म बनाई हम उसको रजिस्ट्रार ऑफ फर्म्स में जाके रजिस्टर कर दें। Partnership registration means the registration of the partnership firm by its partners with the registrar of firms. तो जो भी पार्टनर्स होंगे वो Partnership Firm को जाके रजिस्टर करके आएँगे। हर स्टेट में एक रजिस्ट्रार ऑफ फर्म्स होती है और अगर आपने एक Partnership Firm बनाई तो आपको वहाँ पे जाके रजिस्टर करना ज़रूरी होता है। The partners should register their firm with the registrar of firms of the state where the firm is located. For example, अगर मैंने और आपने लखनऊ में पार्टनरशिप बनाई तो हम लोग जो हैं वो यूपी के रजिस्ट्रार ऑफ फर्म्स में जाके अपनी Partnership Firm को रजिस्टर करके आएँगे। हर स्टेट में एक रजिस्ट्रार ऑफ फर्म होता है, जहाँ पर भी आपने Partnership Firm बनाई है वहीं के रजिस्ट्रार ऑफ फर्म्स में आपको जाके ये रजिस्टर करनी होगी। अब देखिए रजिस्टर करना कंपलसरी तो नहीं होता लेकिन इंपॉर्टेंट होता है। क्यों? A partner can sue against any partner of the partnership firm. In the case of an unregistered partnership firm, partners cannot sue against the firm or other partners to enforce his right. देखिए अगर आपने अपनी Partnership Firm को रजिस्टर नहीं करा और आपके पार्टनर, आपके और आपके पार्टनर के बीच में कुछ दिक्कत आती है तो आप अपने पार्टनर को स्यू नहीं कर सकते अपने एक्ट्स अपने राइट्स को एक्सरसाइज नहीं कर सकते अगर आपने ये फर्म रजिस्टर नहीं कराई होगी। तो अपने राइट्स के लिए आप तभी लड़ सकते हो जब आपने लीगली हर काम सही करा हो। तो अगर आपने रजिस्टर ही नहीं कराया होगा ना फर्म को, तो आप प्रूव कैसे करोगे कि आप पार्टनर्स हो। इसीलिए अपने पार्टनर्स से कोई भी डिस्प्यूट हो और उसमें प्रॉपर उसका सेटलमेंट कराने के लिए ये Partnership Firm को रजिस्टर करना कराना ज़रूरी होता है। सेकेंड इंपॉर्टेंस है, registered firm can file a suit against any third party for enforcing a right from a contract. तो ये जो रजिस्टर्ड फर्म है, अगर आपने फर्म रजिस्टर ही नहीं कराई होगी तो आप किसी थर्ड पार्टी के अगेंस्ट भी एक्शन नहीं ले सकते हो। फॉर एग्जाम्पल, मेरी और आपकी एक फर्म है और हम जो है वो एक थर्ड पार्टी से कॉन्ट्रैक्ट करते हैं कि छः महीने के लिए आप हमको ये सप्लाईज देंगे और प्रॉपर रिटर्न फॉर्मेट में हम उससे कॉन्ट्रैक्ट बनाते हैं, सब कुछ प्रॉपर हो जाता है, हम उसको पैसा भी एडवांस में दे देते हैं। बाद में थर्ड पार्टी जो है वो अपनी एंड का बार्गेन करने से मना कर देती है, वो कहती है मैं ये सप्लाईज तुमको दूंगा ही नहीं, और वो पैसा लेके भागने लगते हैं। तो अब अगर हमारी Partnership Firm रजिस्टर्ड होगी तो हम इस थर्ड पार्टी के अगेंस्ट कोर्ट में जाके एक्शन ले सकते हैं, लेकिन अगर हमने अपनी फर्म को रजिस्टर ही नहीं कराया है तो हम फिर कोई एक्शन भी नहीं ले सकते। इसीलिए Partnership Firm को रजिस्टर करना कंपलसरी तो नहीं है, बट इंपॉर्टेंट ज़रूर होता है। अब आते हैं video के सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक पे, जो कि है procedure of registration of partnership firms. Partnership firms को रजिस्टर करने का प्रोसीजर क्या है, Step wise मैंने ब्रेक डाउन दिया है, बहुत ईजी है। सबसे पहला स्टेप है एप्लीकेशन फॉर Registration। कोई भी काम करने के लिए सबसे पहले आपको एक एप्लीकेशन देनी पड़ती है। तो Partnership Firm को रजिस्टर करने के लिए भी आपको एक एप्लीकेशन फॉर्म भरना पड़ता है। An application form has to be filed to the registrar of firms of the state in which the firm is situated. जिस स्टेट में आपकी फर्म सिचुएटेड है, अगर आपकी फर्म उत्तर प्रदेश में सिचुएटेड है तो उत्तर प्रदेश की रजिस्ट्रार ऑफ फर्म्स में जाकर आपको एक एप्लीकेशन फॉर्म फाइल करना होगा अलॉन्ग विद प्रिस्क्राइब्ड फीस। जितनी फ़ीस उन्होंने मांगी है उसके साथ साथ आपको एक एप्लीकेशन फॉर्म भरना होगा। ये जो Registration एप्लीकेशन होती है has to be signed and verified by all the partners और देयर एजेंट्स। तो ये जो एप्लीकेशन है सारे पार्टनर्स को साइन और वेरीफाई करनी होगी, या तो पार्टनर्स साइन और वेरीफाई करें या उनके एजेंट्स भी कर सकते हैं। तो एप्लीकेशन भर दी, सारे पार्टनर्स ने वेरीफाई कर दी, अपने अपने सिग्नेचर कर दिए। अब इस एप्लीकेशन को आपको भेजना है रजिस्ट्रार ऑफ फर्म्स में। आप पोस्ट के थ्रू भी भेज सकते हो या फिर फिजिकल डिलीवरी भी कर सकते हो। Application can be sent to the registrar of firms through post और बाय फिजिकल डिलीवरी। तो अब ये जो एप्लीकेशन है, ये जो आप पोस्ट करने जा रहे हो, उसमें क्या-क्या चीज़ें होनी चाहिए, क्या-क्या डिटेल्स होनी चाहिए। पहली बात तो आपका फर्म का नाम बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, तो जो भी नाम आपने डिसाइड करा है वो आपको एप्लीकेशन में मेंशन करना है। Place of business of the firm, जो एग्जैक्ट लोकेशन है आपको वो बतानी है क्या है।
अगर आपकी जो फर्म है वो दूसरी लोकेशंस में या किसी और जगहों पे भी बिजनेस कैरी ऑन करती है तो वो लोकेशंस के नाम भी देने होंगे। Location of any other places where the firm carries on business. For example firm आपकी लखनऊ में है बट अगर वो बिजनेस कानपुर में कर रही है, आगरा में कर रही है, इलाहाबाद में कर रही है, तो उन सारी लोकेशंस के नाम भी लिखने होंगे। Date of joining of each partner, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको स्पेसिफाई करना होगा कि कौन सा पार्टनर कौन सी डेट में Partnership Firm को ज्वाइन किया। Names and permanent addresses of all the partners, again आपको सारे पार्टनर्स के नाम देने होंगे, सबके परमानेंट एड्रेस देने होंगे। ड्यूरेशन ऑफ द फर्म, आपको स्पेसिफाई करना होगा कि ये फर्म कितने टाइम में आपने सेटअप की है, क्या ड्यूरेशन रहा है, कब से आपकी ये फर्म चल रही है। तो ये तो आपका पहला स्टेप था एप्लीकेशन फॉर्म भरने का, और एप्लीकेशन फॉर्म में क्या-क्या डिटेल्स देनी थी वो भी मैंने आपको बता दी। नाम देना होगा फर्म का, पार्टनर्स का नाम, परमानेंट एड्रेस, लोकेशंस, ड्यूरेशन, हर चीज़, ठीक है। अब सेकंड स्टेप होता है selection of name of partnership firm. Again यह भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि आपको एक प्रॉपर नाम सेलेक्ट करना पड़ेगा। Any name can be given to a partnership firm, कोई भी नाम आप दे सकते हो, but certain conditions need to be followed while selecting the name. तो आप अपनी फर्म का नाम कुछ भी दे सकते हो, लेकिन कुछ चीज़ें ध्यान में रखनी होती हैं, वो सारे पैरामीटर्स को ध्यान में रखते हुए ही नाम देना चाहिए। और नाम जो है वो किसी एग्जिस्टिंग फर्म से बहुत ज़्यादा सिमिलर या आइडेंटिकल नहीं होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि कोई ऑलरेडी एक फर्म है उस नाम पर रन कर रही है तो आप एकदम सेम नाम रख दो या उससे बहुत ज़्यादा मिलता जुलता रख दो कि लोग कंफ्यूज होने लगे। तो ये पॉइंट्स ध्यान में रखने चाहिए कि नाम बहुत ज़्यादा सिमिलर या आइडेंटिकल नहीं होना चाहिए। थर्ड स्टेप होता है आपका सर्टिफिकेट ऑफ Registration. तो इसमें पार्टनर्स का कोई काम नहीं होता, बेसिकली रजिस्ट्रार आपको एक सर्टिफिकेट ऑफ Registration इशू करके देता है अगर उसको आपकी एप्लीकेशंस और डॉक्यूमेंट्स सही लगते हैं। If the registrar is satisfied with the registration application and the documents, he will register the firm in the registrar of firms and issue the registration certificate. तो अगर उसको आपकी एप्लीकेशन, आपके दिए हुए डॉक्यूमेंट्स, नाम वगैरह सब कुछ सही लग रहा है तो फिर वो आपको आपकी फर्म को रजिस्टर कर देगा और आपको एक सर्टिफिकेट ऑफ Registration इशू करके दे देगा। एक मैंने डॉक्यूमेंट्स की लिस्ट भी बता दी है, तो ये लिस्ट है डॉक्यूमेंट्स की, क्या-क्या चाहिए होता है डॉक्यूमेंट्स। सबसे पहले तो एप्लीकेशन फॉर्म चाहिए होता है जिसका हमने पहले ही डिस्कशन कर लिया है। तो application for registration of partnership, original copy of partnership deed, जो आपने पार्टनर्स के बीच में पार्टनरशिप डीड बनाई है उसकी ओरिजिनल कॉपी चाहिए होती है। Specimen, specimen of an affidavit certifying all the details mentioned in the partnership deed and document are correct. आपको एक एफिडेविट चाहिए होगा जो ये सर्टिफाई कर रहा होगा कि पार्टनरशिप डीड में जो भी मेंशन है और जो भी आपने डॉक्यूमेंट्स दिए हैं वो सब सही हैं, कुछ भी गलत नहीं है। पैन कार्ड और address proof of the partners, जो भी पार्टनर्स हैं उनका पैन कार्ड चाहिए होगा, एड्रेस प्रूफ चाहिए होगा। Proof of principal place of business of the firm, जो भी जगह है जहाँ पे मेन बिजनेस हो रहा है उस जगह का लोकेशन का प्रूफ आपको देना होगा।
तो ये कुछ डॉक्यूमेंट्स होते हैं जो Partnership Registration के लिए ज़रूरी होते हैं, जो आपको Partnership Firm के साथ जो एप्लीकेशन आप दे रहे हैं उसके साथ साथ आपको जो डॉक्यूमेंट्स देने होते हैं वो ये सारे डॉक्यूमेंट्स हैं। तो अगर ये सब वेरीफाई हो जाते हैं तो जो रजिस्ट्रार ऑफ फर्म्स है वो आपको सर्टिफिकेट ऑफ Registration दे देता है। और कुछ बच्चे कंफ्यूज रहते हैं कि फ़ीस क्या होती है इस Registration process की। तो ये जो रजिस्ट्रेशन कॉस्ट होती है Partnership Firm की वो स्टेट टू स्टेट डिपेंड करती है, तो हर स्टेट की अलग होती है। अगर आपको अपनी स्टेट की जाननी है तो आप गूगल कर सकते हो, सिंपली एक गूगल सर्च से सब कुछ आपको पता चल जाता है आजकल। तो फ़ीस जो है वो बहुत ज़्यादा नहीं होती, मिनिमल फ़ी होती है, but state to state different होती है स्टैम्प ड्यूटी रूल्स के अकॉर्डिंग। तो ये आपका प्रोसेस था रजिस्टर करने का अपनी Partnership Firm को। काफ़ी आसान है, एक एप्लीकेशन फॉर्म भरना है, डॉक्यूमेंट की लिस्ट मैंने आपको बता दी है, वो सारे डॉक्यूमेंट्स चाहिए, एक प्रॉपर नाम चूज़ करना है और फिर रजिस्ट्रार ऑफ फर्म्स जो है इन सारी डिटेल्स को वेरीफाई करके आपको एक सर्टिफिकेट ऑफ Registration इशू कर देता है। So with this we have come to an end of our session. Thank you so much for watching everyone. कोई भी डाउट हो तो Comment करके मुझसे पूछ लेना, कुछ समझ ना आया हो तो वो भी पूछ लेना। वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ Like कर देना एंड प्लीज़ यार फीडबैक दे दिया करो whether you are liking the video और not, and don't forget to Subscribe my channel. Thank you so much for watching once again and I wish all of you a very very happy new year. Bye bye.